News sponsored by Super 35 Coaching Institute, Rewa.
मन में यदि कुछ करने का संकल्प हो तो मुश्किल राह भी आसान हो जाती है। रीवा में रहने वाले पार्थ पांडे दुबई में नौकरी कर रहे थे, मगर उन्हें लगता था कि मेरा खुद का व्यवसाय हो और मैं दूसरों को भी रोजगार दे सकूं। उनका दृढ़ निश्चय युवाओं के लिए प्रेरणा का स्रोत है। पार्थ का कॉलेज चौराहा में विन्नी केक्स एंड मोर के नाम से कैफे है, जिसमें वह केक के अलावा बेकरी, गिफ्ट, ड्राई फ्रूट आदि का विक्रय करते हैं। गत दिनों कलेक्टर मनोज पुष्प ने कैफे पहुंचकर पार्थ का उत्साह बढ़ाया तथा उनके अनुभव पूछे। कलेक्टर मनोज पुष्प को पार्थ ने बताया कि उद्योग विभाग से प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम के तहत दो घंटे में उनका ऋण प्रकरण बनाकर बैंक भेज दिया गया और केनरा बैंक ने दो दिन में मुझे 20 लाख रुपए का ऋण स्वीकृत कर दिया। पार्थ ने बताया कि मेरी शॉप अभी तीन माह की ही हुई है और गत माह का टर्नओवर पाँच लाख था। आत्मविश्वास से भरे पार्थ ने कलेक्टर को बताया कि दुबई के कैफे में बैठकर मेरे मन में विचार आया था कि मैं ऐसा कैफे खोलूं और मैं अब अपने व्यवसाय में पंद्रह लोगों को रोजगार दे रहा हूं। अब मैं अपने कैफे का खुद मालिक हूं और निकट भविष्य में इसे बढ़ाते हुए अधिक लोगों को रोजगार दे सकूंगा। कलेक्टर मनोज पुष्प ने पार्थ के आत्मविश्वास लगन की प्रशंसा की तथा उन्हें शुभकामनाएं दी। कलेक्टर ने कैफे में किचन का निरीक्षण किया तथा वहां बेहतरीन व व्यवस्थित एवं साफ सफाई से बनाए जा रहे सामग्री पर संतोष प्रकट किया। उन्होंने कहा कि इस शॉप को ईट टू राइट के तहत चयनित किया जाएगा। यह शॉप आदर्श शॉप होगी, जहां साफ सफाई व शुद्धता के सभी मानक पूरे किए जाएंगे। उन्होंने पार्थ को युवाओं का प्रेरणा स्रोत बताया तथा कहा कि इनसे प्रेरणा लेकर युवा आत्मनिर्भर बनेंगे और आत्मनिर्भर भारत एवं आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश के निर्माण में अपनी सहभागिता निभाएंगे। इस अवसर पर जिला उद्योग केंद्र के महाप्रबंधक यूबी तिवारी ने योजना से लाभान्वित युवाओं के बारे में बताया। इस दौरान उप संचालक रोजगार अनिल दुबे भी उपस्थित रहे।